दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको एक बहुत ही आसान और घरेलू उपाय वज़न घट घटाने का आपके लिए लेकर सामने आए हैं। दोस्तों, वज़न हमारे शरीर में बढ़ने के कई कारण हैं, जैसे हमारा पाचन क्रिया का अच्छा ना होना और हमारा मेटो मेटाबॉलिज्म बहुत कमज़ोर होना। इनकी वजहों से हमारे शरीर का वज़न बढ़ता है और जिसकी वजह से हमें बहुत सारी दिक्कतें सामने देखने को मिलती हैं, जिसकी वजह से कोलेस्ट्रॉल शरीर में बढ़ता है, उसकी वजह से दिल की बीमारी और थकावट और टाइम से पहले ज़्यादा एज दिखना और पैरों में दर्द, हड्डियों में दर्द और शरीर में दर्द, ऐसी बहुत सारी बीमारियाँ अपने शरीर में घर बना लेती हैं। दोस्तों, मोटापा बढ़ने से बहुत सारी बीमारियाँ अपने शरीर में आ जाती हैं, तो इससे अच्छा है कि मोटापे को पहले से ही उसका इंतज़ाम करें और उससे दूर रहें। एक बहुत आसान तरीका हम आपके लिए लेकर आए हैं, जो इस वीडियो में आप देख रहे हैं। एक कटोरी में यह है पक्का हुआ पका हुआ पपीता और यह है कच्चा पपीता। दोस्तों, खाने से पहले खाना खाने से पहले यदि कच्चा पपीता हम सलाद के तौर पर छोटे छोटे पीस बनाकर इस्तेमाल करते हैं तो ये वज़न घटाने में बहुत अच्छा और बहुत ही कारगर उपाय सिद्ध हुआ है आज तक। और खाना खाने के बाद यदि हम पका हुआ पपीता खाएं तो वो और भी ज़्यादा बेहतर है, जो वज़न घटाने में दोनों तरीके से मदद करता है। कच्चा पपीता हम खाना खाने से पहले खाएं और पका हुआ पपीता खाना खाने के बाद, दोनों ही सूरत में हमें फ़ायदा है और हमारा वज़न कम होगा। इसमें कैलोरीज़ बहुत कम होती है और खाने के साथ साथ इसको भी खाएं ताकि आपको दूसरी जो ऑयली चीज़ें हैं या दूसरा जो खाना है वो कम खाया जाए, इस पर ज़्यादा ध्यान दें। चाहे तो इसको सलाद समझकर खा लें कच्चा पपीते को, और पका हुआ पपीता खाना खाने के बाद ज़रूर खाएं। दोस्तों दोस्तों पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपका पाँच के जी वज़न हंड्रेड परसेंट कम हो जाएगा, ताकि आप उसके उसकी वजह से आप अपने आप को हल्का और बहुत ही जवान और बहुत ही अच्छा महसूस करेंगे। आपको लगेगा कि हम हाँ हमारे शरीर से कुछ वज़न कम हो गया है और स्फूर्ति और काफ़ी अच्छा महसूस करेंगे। दोस्तों, इसको एक बार इस्तेमाल करने के बाद में एक हफ्ते का फिर रेस्ट दें, फिर से इस उपाय को इस्तेमाल कर सकते हैं। पंद्रह से बीस दिन तक आप यूज करें इसको, पाँच के जी अपना आपका वज़न हंड्रेड परसेंट कम होगा। दोस्तों, इसके साथ साथ आपको और दूसरी खाने पीने की चीज़ों में भी ध्यान देना होगा। तली हुई चीज़ें इस दौरान बिल्कुल ना खाएं। इस दौरान क्या, यदि आप तली हुई चीज़ें बिल्कुल ना खाएं, कभी बाई चांस ओकेजनली आप खा लें तो वो अलग बात है। तली हुई चीज़ों को हमेशा अवॉइड करना चाहिए, इससे वज़न बढ़ता है। अल्कोहल और बीड़ी सिगरेट बिल्कुल ना पिएं, इससे भी वज़न गेन होता है। और जो ऑयली चीज़ें होती हैं, ज़्यादा घी तेल वाली चीज़ें होती हैं, उनको भी अवॉइड करें, वो भी ना खाएं। जंक फूड बिल्कुल ना खाएं और अपने खाने में, डाइट में, खाने के साथ में फ़ाइबर, ब्रेकफास्ट में या कभी भी फाइबर को ज़रूर इस्तेमाल करें, उसको अपनी डाइट में हमेशा के लिए शामिल कर लें। फाइबर खाने से बहुत फ़ायदा होता है, फ़ैट हमारे शरीर में नहीं बढ़ पाती है और हमारा मेटाबॉलिज्म और पाचन क्रिया बहुत फास्ट रहती है, जिसकी वजह से वज़न शरीर का नहीं बढ़ता है। दोस्तों, हमारी इन Tips को याद रखें और इनसे फ़ायदा उठाएं। दोस्तों, हमारी यह वीडियो यदि आपको अच्छी लगा हो, अच्छी लगी हो, यदि इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें। अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ भी इन नुस्खों को SHARE करें, उनको भेजें और उनके साथ SHARE करें। दोस्तों, प्लान उपाय हमारे और फ़ायदे आप सबके। इसी ख्याल के साथ अब दीजिए इजाज़त। जल्दी ही फिर हाजिर होंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।